साथियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है RBSE हिंदी ज्ञान के इस भाग में। आज हम कक्षा नौ के अंतर्गत ल्हासा की ओर के प्रश्नों का अध्ययन करेंगे, जो एक यात्रा वृत्तांत है। प्रश्न एक, थोड़ला के पहले के आखिरी गांव पहुंचने पर भिखमंगे के वेश में होने के बावजूद लेखक को ठहरने के लिए उचित स्थान मिला, जबकि दूसरी यात्रा के समय भद्रवेश भी उन्हें उचित स्थान नहीं दिला सका, क्यों? लेखक को गांव में ठहरने का उचित स्थान मिलने अथवा न मिलने के निम्न कारण हो सकते हैं। जब लेखक भिखमंगे के वेश में यात्रा कर रहा था, उस समय लेखक के साथ उसका मित्र सुमति था, जो उस गांव के अनेक लोगों से परिचित था। इस कारण लेखक को गांव में ठहरने का उचित स्थान मिल गया। दूसरी बार जब लेखक किसी भद्र के वेश में गांव में आया, तब संध्या वेला था और गांव के लोग नशीले पदार्थ का सेवन करने के कारण अपने होश हवास खो बैठे थे। इस कारण लेखक को ठहरने के लिए उचित स्थान न मिल पाया और किसी गरीब के झोपड़े में शरण लेकर समय व्यतीत करना पड़ा। प्रश्न दो, उस समय तिब्बत में हथियार का कानून न रहने के कारण यात्रियों को किस प्रकार का भय बना रहता था? जब लेखक ने तिब्बत की यात्रा की, उस समय वहाँ हथियार का कानून नहीं था। वहाँ के लोग बंदूक, पिस्तौल इस तरह लिए रहते थे जिस तरह ग्रामीण लोग अपने हाथ में लाठी लिए फिरते हैं। वहाँ अनेक ऐसे दुसाध्य स्थान थे जहाँ पुलिस और सरकारी खुफिया विभाग का पहुँचना संभव नहीं था। ऐसे स्थान पर डाकू किसी को भी मौत के घाट उतार सकते थे। प्रश्न तीन, लेखक लड़कोर के मार्ग में अपने साथियों से किस कारण पिछड़ गया? लेखक के अपने साथियों से पिछड़ जाने के निम्न कारण थे। लेखक का घोड़ा मंदगति से चल रहा था। जब लेखक अपने घोड़े पर जोर देता था तो वह और भी मंथर गति से चलने लगता था।
दूसरा कारण यह था कि लेखक गलत रास्ते पर डेढ़ मील दूर चला गया था। इस बात का ज्ञान होने पर पुनः लौटकर सही रास्ते पर आया, जिस कारण वह अपने साथियों से बिछड़ गया। प्रश्न चार, लेखक ने शेखर विहार में सुमति को उसके यजमानों के पास जाने से रोका, परंतु दूसरी बार रोकने का प्रयास क्यों नहीं किया? सुमति आसपास के गांवों में गंडे ताबीज बांटने जाते तो जल्दी वापस नहीं आते थे, इसलिए लेखक ने उन्हें यजमानों के पास जाने से रोका। परंतु दूसरी बार लेखक को शेखर विहार में बुद्ध वचन अनुवाद की 103 पोथियां मिल गई थी और लेखक उनका अध्ययन एवं ज्ञानार्जन करने के लिए एकांत चाहता था। इस कारण लेखक ने सुमति को रोकने का प्रयास नहीं किया। प्रश्न पाँच, अपनी यात्रा के दौरान लेखक को किन कठिनाइयों का सामना करना पड़ा? अपनी यात्रा के दौरान लेखक को अनेक कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। उनमें से कुछ इस प्रकार हैं। वनस्पति रहित एवं ऊबड़ खाबड़ रास्तों पर उसे तेज धूप में यात्रा करनी पड़ी। कुछ ऐसे रास्तों पर भी यात्रा करनी पड़ी जहां हथियार रखने का कानून न होने के कारण डाकुओं का भय निरंतर बना रहता था। घोड़े की मंथर गति के कारण लेखक अपने साथियों से बिछुड़ गया था। अपने सामान को स्वयं अपनी पीठ पर लादना भी पड़ा था। प्रश्न छः, प्रस्तुत यात्रा वृत्तांत के आधार पर बताइए कि उस समय का तिब्बत समाज कैसा था। लेखक ने सन उन्नीस सौ उनतीस तीस में तिब्बत की यात्रा की थी। उस समय वहाँ की स्त्रियों में पर्दा प्रथा नहीं थी। वे अपरिचित व्यक्तियों की सेवा सहायता भी कर दिया करती थी। संध्या काल में वहाँ के लोग छड़ पीकर मस्त रहते थे। धार्मिक प्रवृत्ति के कारण बोध गया के कपड़े के गंडे धारण करते थे। समाज में छुआछूत, जाति पाति के बंधन व्याप्त नहीं थे। कानून व्यवस्था का दबाव न होने के कारण डाकुओं का भय बना रहता था। सामान्य लोग जिस प्रकार लाठी रखते हैं, उसी प्रकार वहाँ के लोग बंदूक रखा करते थे। अधिकांश मठों का वहाँ की ज़मीन पर कब्जा था। प्रश्न सात, मैं अब पुस्तकों के भीतर था। नीचे दिए गए विकल्पों में से कौन सा इस वाक्य का अर्थ बताता है?
इसमें पहला है, लेखक पुस्तकें पढ़ने में रम गया। दूसरा, लेखक पुस्तकों की शेल्फ के भीतर चला गया। तीसरा, लेखक के चारों ओर पुस्तकें ही थी। और चौथा, पुस्तक में लेखक का परिचय और चित्र छपा था। इस प्रश्न का उत्तर है पहला, लेखक पुस्तकें पढ़ने में रम गया। आशा करता हूँ कि LAHASA की ओर अध्याय के सभी प्रश्न आपको भली भांति समझ में आए होंगे। कक्षा नौ से संबंधित एनसीईआरटी का संपूर्ण पाठ्यक्रम आपको हमारे चैनल के माध्यम से आसानी से प्राप्त हो जाएगा। अतः चैनल को अधिकाधिक लाइक और सब्सक्राइब करें ताकि भविष्य में आने वाले सभी वीडियोस आपको अतिशीघ्र प्राप्त हो सकें। धन्यवाद।